तो जिसे आप प्यार कह रहे हैं, वो खुशी का एक खास पल है।
So what you're referring to as love is pleasantness.
अगर प्यार सच्चा है तो वो बिना किसी चीज़ के होगा। जीवन में हर घड़ी आपको उस खुशी को जानना होगा।
You must constantly fall in love with
आपको लगातार प्यार में पड़ना चाहिए, हर चीज़ के साथ। ये इस पर निर्भर करता है कि आपके हिसाब से प्यार होता क्या है। अगर आपको एक औरत से प्यार हो गया या एक पक्षी से, एक चींटी से, एक पेड़ से या किसी से भी, तो वो प्यार किसी चीज़ की वजह से नहीं होता।
If you fell in love with one woman, one bird, one ant, one tree, then your love is not driven by anything, you're just falling in love.
आप बस प्यार में होते हैं। पर अगर आपको लगातार सिर्फ औरतों से ही प्यार हो रहा है, इसका मतलब है कि आपका प्यार आपके हॉर्मोन्स की वजह से।
Continuously you're falling in love only with your love is driven by your hormones.
बेहतर है कि आप ये समझ लें। तो जो किसी चीज़ की वजह से है, आप उसे प्यार का नाम देना चाहते हैं।
So what is driven by something, you want to label it as
ठीक है, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि इसमें प्यार बिल्कुल नहीं है, प्यार है, पर क्या सच्चा है और क्या नहीं है,
I'm not saying there's no love at all. But what is true and what is not true is not something that you decide because of uh, you know, what happened and what
इसे आप इस आधार पर तय नहीं कर सकते कि क्या कारण था, क्या हुआ, क्या नहीं हुआ। ये इस पर है कि आपने कैसा महसूस किया।
it's not how you felt.
चाहे शादी करके आपको यह एहसास हुआ कि यह प्यार नहीं था, या
Whether it ended up in marriage and you realized it was not love, or it did not end that way and you thought it was true love which you never realized, it's up to you how you want to handle it.
शादी नहीं हो पाई और आपको लगा कि आपका ये प्यार सच्चा था जो पूरा नहीं हो पाया। ये आप पर है कि आप इसे कैसे लेते हैं। पर असल में प्यार का मतलब है,
But essentially what love is, is
अगर आपका शरीर बहुत खुश हो जाए तो आमतौर पर हम इसे सेहत और सुख कहते हैं।
if your physical body becomes generally we call this health and pleasure.
अगर आपका मन बहुत खुश हो जाए तो हम उसे शांति और आनंद कहते हैं।
If your mind becomes we call it peace and joy. If your emotions are
अगर आपकी भावनाएं बहुत खुश हो जाएं तो हम उसे प्यार और करुणा कहते हैं। अगर आपकी जीवन ऊर्जा बहुत खुश हो जाए तो हम उसे परमानंद और उल्लास कहते हैं।
if your life energy we call that peace.
तो आप जिसे प्यार कह रहे हैं
So what you're referring to as love is a certain moment of pleasantness.
वो खुशी का एक खास पल है।
Now you believe somebody caused it.
अब आप मानते हैं कि किसी और ने आप में ये प्यार पैदा किया है। शायद किसी ने आपके अंदर प्यार की शुरुआत की हो या प्यार को प्रेरित किया हो,
Maybe somebody did trigger it in you, or it did stimulate that in you or inspire that in you.
पर असल में ये आपकी भावनाएं हैं जो बहुत खुश हो रही हैं, जिसे आप प्यार कह रहे हैं।
Actually, your turning very pleasant, which you call as love. So, if love is true,
तो अगर प्यार सच्चा है तो वो बिना किसी चीज के भी होगा।
without any
अगर वाकई प्यार, अगर वाकई सच्चा प्यार है तो इसका मतलब है कि आपने अपनी भावनाओं को बहुत मधुर बना लिया है।
really genuine true love, what it is is, you have made your emotions very pleasant. Whether a man is here or a woman is here or or an ant is here, elephant is here, or you just made your emotions pleasant.
चाहे आपके सामने कोई आदमी हो या औरत हो या पेड़ हो या चींटी हो या एक हाथी हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, आपने बस अपनी भावनाओं को मधुर बना लिया है। हर वो चीज जिसे आप देखते हैं उसके लिए आप में एक खास मिठास है, यही प्यार है।
Everything that you behold, you have a certain pleasantness, that is love.
अब लगातार ये एक, दो, तीन, चार महिलाओं से प्यार हो
Now this continuously one, two, three, four, five, all of them, It's driven by hormones. Nothing… I'm not saying it's anything wrong with it, but you must understand the limitation of it.
तो ये हार्मोन्स वाला प्यार है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि इसमें कुछ गलत है, पर आपको इसकी सीमा को समझना होगा।
So, if it ends up in a permanent bond in the form of marriage or whatever, then you think it's successful.
अगर ये शादी के रूप में एक स्थायी संबंध बन पाए या जो भी, तो आपको लगता है कि प्यार सफल हुआ, वरना आपको लगता है कि प्यार असफल रहा।
If it isn't, you think it is not.
ऐसा ज़रूरी नहीं है। मुझे खुशी तब होगी अगर आप
I would be happy if you fell in love with the
तीन अरब महिलाओं के प्रेम में पड़ें और बाकी तीन अरब पुरुषों को छोड़ मत दीजिएगा।
and don't leave the other three billion men also.
अगर आप तीन अरब महिलाओं के प्रेम में पड़ें तो वो हार्मोनल नहीं होगा, वो बस प्रेम होगा।
If you fell in love with three billion women, it wouldn't be it would be just love.
मैं दुनिया की सारी महिलाओं के प्रेम में हूँ और पुरुषों के भी और चींटियों के भी और उस मिट्टी के भी जिस पर मैं चलता हूँ और उस पेड़ के जिसके नीचे अभी हम बैठे हैं।
I'm in love with all the the ants also, and the very soil that I walk on,
हर वो चीज़ जो आपको नजर आए, आप में उसके लिए भावनाओं की मिठास होनी चाहिए, वो प्रेम है।
whatever you look on, you have
और प्यार किसी दूसरे के लिए नहीं होता, इसका मतलब है कि आप में मिठास है, सच्ची मिठास।
And love is not about somebody, it's about truly pleasant.
और क्या ये सही है या गलत है, ये और वो बात ये नहीं है।
And is right, wrong, this, being intelligent
प्यार में जीना बुद्धिमानी है।
there is sufficient unpleasantness in the world.
संसार में भरपूर कड़वाहट है, चाहे आप कितनी भी सावधानी से चलें, आपका सामना किसी न किसी चीज से होगा ही।
However carefully you walk, you something.
और जब ऐसा है तो आपको अपने अंदर अपनी खुद की कड़वाहट पैदा करने की जरूरत नहीं है।
When this is so, you don't have to manufacture your own unpleasantness within you. Only three times in your life you
अगर आपने जिंदगी में सिर्फ तीन ही बार प्यार किया है तो मैं इसे आपका दुर्भाग्य कहूंगा, क्योंकि बाकी के समय आप खुद के भीतर उस मिठास को नहीं जान सके।
I think you are a misfortune. For the rest of the time, you have not
जीवन में हर घड़ी आपको उस खुशी को जानना होगा।
Every moment of your life, you must know the pleasantness. You must constantly fall in love with everything.
आपको लगातार प्यार में पड़ना चाहिए, हर चीज के साथ। महिलाएं भी शामिल हैं, उनमें क्या दिक्कत है?
What's the problem with them? Because you cannot tie a bond with three billion women, you choose one.
क्योंकि आप तीन अरब महिलाओं के साथ संबंध नहीं बना सकते तो आपने एक को चुना।
One is convenient.
एक आसान है।
If you marry five, then you will find it's very painful.
अगर आप पांच से शादी करें तब आप पाएंगे कि वो बहुत दुखदाई है। हाँ,
Yes? One is convenient and above all, the reason why you tie a bond with somebody is, one person in your whole life, you want somebody with whom there's no holds barred.
एक आसान है और सबसे बढ़कर आप किसी के साथ रिश्ता इसलिए बांधते हैं, आप जीवन में कम से कम एक व्यक्ति ऐसा चाहते हैं जिसके साथ कोई रोक टोक ना हो। अगर आप नए इंसान से जुड़ेंगे तो हमेशा थोड़े बहुत
Then there is a little bit of, you know, there's a little bit of war and games happening.
टकराव और खेल चलते रहेंगे।
War happening with a new person.
नए इंसान के साथ झूठी लड़ाइयां चलती रहती हैं। एक इंसान के साथ आप आराम से जीना चाहते हैं ताकि आपको खेल न खेलने पड़े।
With one person you want to relax, so that you don't have to play At least with one, you want to relax.
कम से कम एक व्यक्ति के साथ आप पूरी तरह से आराम से रहना चाहते हैं। सोच यही है।
That's the idea.
आप कम से कम एक इंसान इसलिए चाहते हैं क्योंकि अभी आप उस जगह पर पहुंचे नहीं हैं जहां आप बस खुद ही जीवन के साथ आराम से रह पाएं।
Why you want at least one person? That is, still you have not reached a point where you are simply relaxed with yourself, with life itself. Because you are unable to relax with the whole manifestation of life around you, million manifestations of life around you totally, at least with one person you want to be relaxed.
क्योंकि आप अपने आसपास की सभी जीवों और चारों ओर मौजूद जीवन के लाखों अभिव्यक्तियों के साथ आराम से नहीं रह पाते, तो कम से कम एक व्यक्ति के साथ आराम से रहना चाहते हैं।
That's the idea of finding a bond, tying a bond with that.
तभी एक रिश्ता खोजा जाता है या एक बंधन में बंधा जाता है।
So people who think beyond that are people
तो जो लोग इससे आगे देखते हैं वो लोग एक इंसान के साथ आराम से जीने को महत्व नहीं देते, क्योंकि अब वो हर चीज़ के साथ आराम से रह पाते हैं।
They don't value because now they're able to
वो सृष्टि में हर चीज़ के साथ बिल्कुल सहज हैं।
everything in existence. Now they
अब उन्हें ऐसा रिश्ता बनाने की ज़रूरत नहीं है जहाँ सिर्फ एक ही रिश्ते में कुछ आराम हो।
a bond where only in one place some relaxation happens, rest of the places are war.
बाकी हर जगह आप जैसे युद्ध में हो, हमेशा खुद को बचाने की कोशिश कर रहे हो।
Always trying to protect yourself. One place where
एक ऐसी जगह जहाँ आप अपने कवच को नीचे रख सकेंगे, क्योंकि सिर्फ तब जब आप अपने कवच को नीचे रखेंगे तभी आपके भीतर कुछ खूबसूरत होगा।
down, because only when you keep down, something
तब आप में खुद को बचाने की जरूरत नहीं रह जाएगी।
So the idea of forming a unit, family, and the largest identities of nation, whatever else, simply to find a space where keep your defense
तो एक परिवार बनाने या समुदाय या राष्ट्र की बड़ी पहचान बनाने का विचार बस यही है कि एक ऐसी जगह हो जहाँ आप अपने कवच को नीचे रख पाएं और बस सहजता या आराम से जी पाएं, क्योंकि सिर्फ उसी सहजता में दूसरी संभावनाएं प्रकट होंगी, वरना आप बस एक जानवर जैसे बन जाएंगे, बस लगातार खुद को बचाने की कोशिश करते रहेंगे।
just the other possibility, otherwise just like an animal, preserve yourself.
तो प्यार एक ऐसी संभावना है खुद को बचाने की प्रवृत्ति से परे जाया जा सके,
Self-preservation,
ताकि आप खुद को बचाने की कोशिश के बजाय खुद को किसी चीज या व्यक्ति को दे देना चाहते हैं, और उसके लिए किसी और की जरूरत नहीं है।
trying to preserve yourself, trying to
आप ऐसा बस जिंदगी के साथ कर सकते हैं।